हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Aarti Classes में। साथियों, मैं विशाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का, दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों सभी लोग जुड़ जाइए एक बार, जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार ज़रूर शेयर करें। साथियों आज हम देखेंगे टॉप 50 Current Affairs जो आपके आपके Airforce Exam 2020 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसका फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट अपलोड कर दिया गया है। मात्र आधे आधे घंटे का वीडियो है जिसमें बहुत ही अच्छे तरीके से आपको Current Affairs को कवर किया गया है, जो कि आपके एयरफोर्स 2020 एग्जाम में पूछेगा ही पूछेगा, उसमें से इसकी मैं दावे के साथ कहता हूँ, ठीक है। तो साथियों सभी लोग जुड़ जाइए और अभी तक वो वीडियो नहीं देखे आप लोग तो उसको ज़रूर देखिए। तो चलिए साथियों एक बार आप लोग मिलकर, सभी लोग मिलकर एक बार शेयर कर दीजिए, एक बार शेयर कर दिए तो उसके बाद मैं शुरू करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग शेयर कर चुके होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना क्लास। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। लिखा है कि 2022 में होने वाले बर्मिंघम राष्ट्रीय राष्ट्रमंडल खेलों में निम्न में से किस खेल को शामिल नहीं किए जाने के कारण भारत ने विरोध किया है। तो दोस्तों बताना है आपको सही आंसर। अगर आपको सही आंसर पता है तो बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए, और नहीं पता है तो बस आप वीडियो देखिए और वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप पूरा नहीं देखना चाहते हैं, पूरा नहीं देखना चाहते हैं तो आप अभी क्विट कर जाइए, क्योंकि आपके लिए ये नहीं है। जो व्यक्ति, जो मेरे स्टूडेंट्स पूरा वीडियो देखेगा भाई, वो लास्ट में मतलब एक फील ऐसा करेगा कि हाँ हमने कुछ पढ़ा है आज, और वो पढ़ा है, ऐसा पढ़ा है कि क्वेश्चन उसमें से ही पूछेगा। इसका पीडीएफ आपको शाम तक ग्रुप में मिल जाएगा। जिन्होंने भी ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है, टेलीग्राम ग्रुप या फिर व्हाट्सएप ग्रुप, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया। आप अभी ज्वाइन कर लीजिए या फिर वीडियो देखने के बाद ज्वाइन कर सकते हैं आप। तो चलिए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा निशानेबाजी। इसका सही आंसर हो जाएगा भारत ने निशानेबाजी का विरोध किया है, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। लिखा है कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने हाल ही में दशक की वनडे टीम घोषित करने की है, इस टीम का कप्तान कौन है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? एम एस धोनी इसका सही आंसर है। इस टीम के कप्तान कौन है? तो एम एस धोनी इस टीम के कप्तान है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। लिखा है कि भारतीय क्रिकेटर जिन्हें विजडन क्रिकेट ऑलमैनिक ने पांच सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटरों की सूची में शामिल किया है, वह कौन है? साथियों अगर क्लास अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन का लेवल अच्छा लग रहा है आपको, पिछले क्वेश्चन का लेवल अगर अच्छा रहा है तो भाई आप लोग लाइक करना ना भूलें, क्योंकि लाइक से मुझे एक मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आ, मेरे जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं वो मेरे लेक्चर को, मेरे आवाज़ को, मेरे पढ़ाए हुए चीज़ को समझ रहे हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों कि विजडन क्रिकेट अल्मेनिक में पांच सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटरों की सूची में शामिल किया है, वह कौन है? तो दो सौ इक्यावन का सही आंसर क्या हो जाएगा? विराट कोहली इसमें सही आंसर है। मतलब पांच क्रिकेटरों की सूची में शामिल किया है किसको? तो विराट कोहली को। पांच गो में विराट कोहली भी शामिल है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। लिखा है कि पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी का जन्मदिन 25 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। और वह जन्मदिन उस दिन क्या मनाया जाता है, उस उस तिथि को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सुशासन दिवस इसका सही आंसर हो जाएगा। सुशासन दिवस के रूप में 25 दिसंबर दो हज़ार बीस को, सॉरी दो हज़ार पच्चीस दिसंबर दो हज़ार को पच्चीस दिसंबर को हर साल सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि सरकार ने हाल ही में सुशासन सूचकांक दो हज़ार उन्नीस जारी किया है, ठीक है। इस सूचकांक के अनुसार बड़े राज्यों में कौन सा राज्य पहला स्थान हासिल किया है, ठीक है। तो बड़े राज्यों में बताना है, तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? मध्य प्रदेश इसका सही आंसर हो जाएगा। मतलब सुशासन सूचकांक दो हज़ार उन्नीस में मध्य प्रदेश में सबसे पहला स्थान प्राप्त किया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पाते हैं, दो सौ चौवन नंबर क्वेश्चन लिखा है कि सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को भारतीय वायुसेना में निम्न में से किस लड़ाकू विमान की अंतिम विदाई मतलब विदाई दी गई, उसको रिटायर कर दिया गया, मतलब उसको भारतीय वायुसेना से हटा दिया गया है। तो कौन सा ये विमान है, ठीक है। तो MiG twenty seven, MiG twenty three, Jaguar या फिर मिग ट्वेंटी नाइन। तो इसका सही आंसर बताना है आपको दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मिग ट्वेंटी सेवन इसका सही आंसर हो जाएगा, मतलब ए इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को भारतीय वायुसेना के मिग ट्वेंटी सेवन वायुयान को भारतीय वायुसेना से सेवानिवृत्त कर दिया गया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि long march five, long march five जिसका चीन ने हाल ही में परीक्षण किया है, यह क्या है? क्या वह पनडुब्बी है, क्या उपग्रह है, क्या प्रक्षेपण यान है या फिर आईसीबीएम मिसाइल है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, मतलब प्रक्षेपण यान है एक। ये प्रक्षेपण यान मतलब आ, इस पर किसी जैसे कोई आ, हम, हम लोग घूमते हैं, गाड़ी में घूमते हैं, ठीक है, तो गाड़ी हमको ले जाती है और गाड़ी को भी हम ले जाते हैं, लेकिन यह जो है यह, यह प्रक्षेपण यान है, यह किसी आ, किसी सेटेलाइट को ले जा मतलब ले जाएगी, ठीक है। मतलब आ, स्पेस में किसी, किसी सेटेलाइट को ले जाना है तो यह ले जाएगी, ठीक है। जैसे कि अपने भारत देश में पी एस एल वी है, जी एस एल वी है, ठीक है, तो इसको यह ले जाती है, ठीक है। तो उसी को प्रक्षेपण यान बोलते हैं, ठीक है। और यह लॉन्ग मार्च फाइव एक प्रक्षेपण यान है जिसको चीन के द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पाते हैं, लिखा है कि सरकार ने हाल ही में गठित चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ मतलब सी डी एस की सेवानिवृत्ति के लिए अधिकतम आयु सीमा कितनी तय की है? तो सी डी एस की जो सेवानिवृत्ति की अधिकतम आयु सीमा कितनी है, मतलब वो कितने समय में कितने अपने एज में वो रिटायर हो जाएंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बस दोस्तों? क्या वह बासठ वर्ष होगा, क्या तिरसठ वर्ष होगा, क्या पैंसठ वर्ष होगा या फिर सड़सठ वर्ष होगा? तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पैंसठ वर्ष इसका सही आंसर हो जाएगा। मतलब पैंसठ वर्ष तक chief of defence staff C D S के रूप में पदभार पर रहेंगे, ठीक है। और सी डी एस का भी कौन है? तो जन बिपिन रावत अभी सी डी एस के रूप में है, ठीक है। ये तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है, लेकिन सर्वोच्च सेनापति तो राष्ट्रपति होते हैं, राष्ट्रपति के नीचे का यह पद है, ठीक है।
चलिए अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 27 दिसंबर 2019 को किस फिल्म अभिनेता को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो कि फिल्म, भारतीय फिल्म, हॉलीवुड फिल्म का सबसे सम्मानित पुरस्कार माना जाता है, ठीक है। तो यह दिया गया अमिताभ बच्चन को। किसको दिया गया? अमिताभ बच्चन को यह पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 30 दिसंबर दो हज़ार बीस को नीति आयोग द्वारा जारी भारत के सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में पहले स्थान पर कौन रहा है? नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। तो सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में पहले स्थान पर कौन रहा है? तो यह कौन जारी करता है? तो नीति आयोग के द्वारा जारी जारी किया जाता है। तो इसमें सबसे पहला स्थान किसका रहा है? तो केरल राज्य का सबसे पहला स्थान इसमें रहा है। <clears throat> अब बात आती है नीति आयोग की। तो नीति आयोग नीति आयोग का गठन कब हुआ था? तो एक जनवरी 2015 को। इसका पहले नाम क्या था? तो योजना आयोग इसका नाम था, ठीक है। और इसके चेयरमैन कौन हो जाते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति सॉरी प्रधानमंत्री इसके चेयरमैन हो जाते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में कौन अंतरिक्ष में सबसे लंबी अवधि तक रहने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी है? देखिए पहली यहाँ पर लगा है, ठीक है। तो पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी? तो इसका ऑप्शन देखिए क्या लिखा है कि Elena James, Kirti Agarwal, Christina Koch या फिर मूसी क्लार्क, ठीक है। तो इसका सही आंसर बताना है आपको। यह एक अमेरिकन है, ठीक है, यह एक अमेरिकन है और इन्होंने 328 दिन तक, लगभग 328 दिन तक इन्होंने अंतरिक्ष में बिताने का रिकॉर्ड स्थापित किया है और यह पहली महिला है ऐसा करने वाली। तो इनका नाम क्या है? तो क्रिस्टीना कोच इनका नाम हो जाता है। क्या नाम हो जाता है? क्रिस्टीना कोच इनका नाम हो जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि एक जनवरी 2020 को केंद्र सरकार ने किसे भारत का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाया है? मैंने अभी आपको इसका आंसर बताया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बिपिन रावत इसका सही आंसर हो जाएगा और यह पहले हैं, ठीक है, यह पहले हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। लिखा है कि उनतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस के झारखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ग्यारहवें मुख्यमंत्री, ठीक है। तो यह बने हैं दोस्तों, क्या दिनेश राणा बने हैं, क्या आशीष निगम बने हैं, या फिर हेमंत सोरेन बने हैं, या फिर पदम चतुर्वेदी बने हैं? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हेमंत सोरेन इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दोस्तों अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, लेवल अच्छा लग रहा है आपको, तो एक बार शेयर जरूर करें। अपने फेसबुक के स्टोरी में लगा लीजिए या फिर अपने व्हाट्सएप के स्टोरी में एक मात्र मात्र एक दिन के लिए लगा लीजिए आप, बस एक दिन के लिए, जहाँ पे जहाँ पर आप स्टडी ग्रुप ज्वाइन किए हैं, जैसे कि फेसबुक में स्टडी ग्रुप ज्वाइन किए होंगे या फिर व्हाट्सएप में भी ज्वाइन किए होंगे, तो वहाँ पर एक बार शेयर कर दीजिए, ठीक है साथियों। साथियों आप लोग ही सपोर्ट कीजिएगा तभी हम और से और बढ़िया से बढ़िया मैथ का, इंग्लिश का सब बैच स्टार्ट कर सकेंगे, ठीक है। अगर बच्चे ही नहीं रहेंगे तो पढ़ाएंगे किसको हम? तो भाई जितना आप लोग हो सके उतना शेयर कीजिए इसको, ठीक है। तो आ, इसका हेमंत सोरेन इसका सही आंसर होगा। एक दो सौ इकसठवें नंबर का, दो सौ बासठवें नंबर पढ़ते हैं। लिखा है कि अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को किस भारतीय शतरंज खिलाड़ी ने वर्ल्ड रैपिड चैंपियनशिप 2019 का खिताब जीता है? तो यह जीता है किसने? तो पेटला है हकिष्णा या फिर हरिका द्रोणावली, सौम्या स्वामीनाथन या फिर कोनेरू हम्पी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी इसका सही आंसर हो जाएगा, मतलब डी इसका सही आंसर हो जाएगा। कोनेरू हम्पी ने वर्ल्ड रैपिड चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस का खिताब जीता है और यह एक शतरंज खिलाड़ी हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 29 दिसंबर 2019 को पीटर सीडल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है, यह किस देश से संबंधित है? पीटर सीडल। तो दोस्तों पीटर सीडल किस देश से संबंधित है बताना है आपको, तो यह संबंधित है ऑस्ट्रेलिया से। किससे? ऑस्ट्रेलिया से यह संबंधित है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 27 दिसंबर 2019 को किस देश ने अवनगार्ड हाइपरसोनिक मिसाइल को सेना में शामिल किया है? अवनगार्ड हाइपरसोनिक मिसाइल, ठीक है। तो दो हज़ार, दो हज़ार उन्नीस में अवनगार्ड हाइपरसोनिक मिसाइल को रूस ने, रूस ने अपने सेना में शामिल किया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 28 दिसंबर 2019 को राष्ट्रीय राष्ट्र, सॉरी, 28 दिसंबर 2019 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन इस सदी के सबसे प्रसिद्ध किशोरी घोषित की है? सबसे प्रसिद्ध, और यह यूएन के द्वारा किया गया है, ठीक है। तो यह बनी है कौन? तो मलाला यूसुफजई। कौन बनी है? मलाला यूसुफजई को संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस सदी के सबसे प्रसिद्ध किशोरी घोषित की गई है। और मलाला यूसुफजई को यह पाकिस्तान के रहने वाली और इनको नोबेल प्राइज़ मिल चुका है। सबसे कम उम्र की महिला है ये जिनको नोबेल प्राइज़ दिया जा चुका है, ठीक है। और पाकिस्तान के रहने वाली हैं, ठीक है। तो दो सौ पैंसठ नंबर का सी आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि दो सौ छियासठ नंबर क्वेश्चन कि हाल ही में किस टेलीकॉम कंपनी ने भारत में वाईफाई कॉलिंग की सुविधा प्रारंभ की है? वाईफाई कॉलिंग, तो इसका सही आंसर बताना है आपको वोडाफोन, जियो, एयरटेल या फिर बीएसएनएल, ठीक है। तो सही आंसर बताना है इसका। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एयरटेल इसका सही आंसर हो जाएगा। मतलब भारतीय एयरटेल ने भारत में वाईफाई कॉलिंग की सुविधा प्रारंभ की है, ठीक है। अब बहुत को एग्जाम में पूछता है कि बीएसएनएल का फुल फॉर्म क्या होता है? बीएसएनएल का फुल फॉर्म, तो बीएसएनएल का फुल फॉर्म दोस्तों यह होता है कि भारत संचार निगम लिमिटेड। क्या होता है? भारत संचार निगम लिमिटेड इसका फुल फॉर्म हो जाता है, ठीक है। अगर साथियों आपका ये सेशन अच्छा लग रहा है तो एक बार शेयर करना बनता है आपको भाई, एक बार शेयर करना बनता है, क्योंकि आपके लिए इतना मेहनत किया जा रहा है तो आप एक बार तो शेयर कर ही सकते हैं। और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नए जुड़े हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में ज्योतिराव फूले किसान ऋण माफ करने की योजना की है? ज्योतिराव फूले, तो यह कौन सा आ, सरकार है, कौन गवर्नमेंट है? तो यह है दोस्तों तो महाराष्ट्र ने, महाराष्ट्र ने ज्योतिराव फूले किसान ऋण माफ करने की योजना की घोषणा की है, ठीक है।
पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 24 दिसंबर 2019 को किस राज्य में भारत का पहला ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया गया? यह क्वेश्चन पिछले बार भी पूछा गया था। यह क्वेश्चन पिछले बार भी जो मैं करंट अफेयर करा रहा था तो उसमें यह क्वेश्चन आया था। तो इसका क्वेश्चन का आंसर आप लोग बता ही दीजिएगा। अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, नहीं पता है तो मैं बताने वाला हूँ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, पहले आप कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए, ठीक है। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या होगा? उत्तर प्रदेश इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पाते हैं, लिखा है कि 26 दिसंबर 2019 को भारतीय खिलाड़ी लिएंडर पेस लिएंडर पेस ने संन्यास लेने की घोषणा की है। यह किस खेल से संबंधित है? लिएंडर पेस जो कि एक भारतीय खिलाड़ी हैं जिनका जन्म कोलकाता में हुआ था, ठीक है, यह किस खेल से संबंधित है? तो यह संबंधित है टेनिस से। किससे? टेनिस से यह संबंधित है, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि केंद्र सरकार ने हाल ही में रोहतंग टनल का नाम बदलकर क्या रखा है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मतलब ये मैं इस क्वेश्चन को बता नहीं सकता, मतलब ये क्वेश्चन कितना ही कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो इसको स्टार मार्क करके बनाइएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अटल टनल इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या होगा? अटल टनल को रोहतंग टनल का नाम बदलकर अटल टनल रख दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पाते हैं, लिखा है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व गंगा प्रसाद विमल का निधन हुआ है, यह किससे संबंधित थे? तो दोस्तों बताना है कि गंगा प्रसाद विमल यह संबंधित क्या साहित्यकार से, गायक से, वैज्ञानिक से या फिर चित्रकार से? तो बताना है गंगा प्रसाद जो कि अभी हाल ही में उनका देहांत हो गया है, तो यह किससे संबंधित है? तो दोस्तों यह संबंधित है किससे? तो साहित्यकार से यह संबंधित है, यह एक लिटरेचर थे, ठीक है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में चमारा कपूर, हाल ही में चमारा कपूर देगड़ा का देगड़ा ने चमू चमारा कपूर गेदरा ने क्रिकेट के हर प्रारूप से संन्यास लिया है, वह किस खेल से संबंधित है? सॉरी, किस देश से संबंधित है? तो यह क्रिकेट से हर प्रारूप से संन्यास ले लिए हैं, तो यह संबंधित है कहाँ से? तो श्रीलंका से यह संबंधित है। कहाँ से? श्रीलंका से यह संबंधित है, ठीक है। तो इसका सही आंसर श्रीलंका हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में आठ पश्चिमी अफ्रीकी देशों ने साझा मुद्रा का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? साझा मुद्रा, तो पहले इसका मुद्रा का नाम नाम क्या था? तो सी एफ ए फ्रैंक उसका नाम था, ठीक है, फ्रैंक पहले इसका नाम था। अब इसका नाम क्या हो जाएगा? तो इको इसका नाम होगा। क्या? इको इसका नाम होगा। आठ पश्चिमी अफ्रीकी देशों ने, अब ये आठ देश कौन कौन है ये तो पूछेगा नहीं आपसे, बस ये जान लीजिए कि साझा मुद्रा का नाम बदलकर इको रख दिया गया है, किसके द्वारा? तो आठ पश्चिमी अफ्रीकी देशों के द्वारा, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में भारत किसे भारत का अगला विदेश सचिव नियुक्त किया गया है? विदेश सचिव, ठीक है, तो अगला विदेश सचिव किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो अमित शरण, नेहा श्राफ, हर्षवर्धन श्रृंगला या फिर कीर्ति चौधरी। कीर्ति चौधरी, तो इसका सही आंसर बताना है आपको दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हर्षवर्धन श्रृंगला इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या होगा? हर्षवर्धन श्रृंगला इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि नेशनल फिल्म अवार्ड्स 2019 में किसे सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड का अवार्ड मिला है? पैडमैन, केसरी, अंधाधुंध या फिर कबीर सिंह। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नेशनल फिल्म अवार्ड 2019 तो सबसे अच्छा फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो यह मिला है अंधाधुंध को। अब इसके डायरेक्टर कौन हो जाते हैं? तो इसके डायरेक्टर होते हैं श्रीराम राघवन, इसके डायरेक्टर हो जाते हैं। और इसमें सबसे लीड कैरेक्टर किनका था? तो लीड कैरेक्टर था इनका आयुष्मान खुराना जी का। आयुष्मान खुराना जी इसमें अंधाधुंध में लीड कैरेक्टर के रूप में थे और इसके डायरेक्टर श्रीराम राघवन इसका डायरेक्टर हो जाते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में कौन क्यूबा के नए प्रधानमंत्री बने हैं? क्यूबा के Jones Green, Manuel Marrero Cruz, Mandan Philip या फिर रूसो जेम्स। तो इसका सही आंसर बताना है आपको, लेकिन मैं उससे पहले बता दूं कि क्यूबा को चीनी का कटोरा बोला जाता है, मतलब क्यूबा में चीनी का उत्पादन बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होता है, ठीक है। और इसकी राजधानी कहाँ होती है? तो इसकी राजधानी हवाना राजधानी हो जाती है और इसकी मुद्रा पेसो इसकी मुद्रा हो जाती है। एक पेसो भारतीय रुपया में पचहत्तर रुपया के लगभग बराबर है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मैनुअल मोरेरो क्रूज क्यूबा के नए प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है, मैनुअल मोरेरो क्रूज, ठीक है। इसकी राजधानी कहाँ होती है? तो हवाना राजधानी होती है, पेसो इसकी मुद्रा हो जाती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि कि राष्ट्रीय किसान दिवस नेशनल फार्मर्स डे हर वर्ष कब मनाया जाता है? ठीक है, नेशनल फार्मर्स डे दो बार मनाया जाता है, एक भारत के द्वारा और एक अमेरिका के द्वारा, ठीक है। तो भारत के द्वारा कब मनाया जाता है? मनाया जाता है तो दोस्तों यह मनाया जाता है तेईस दिसंबर को, तेईस दिसंबर को नेशनल फार्मर्स डे के रूप में मनाया जाता है, जबकि अमेरिका में बारह अक्टूबर को मनाया जाता है। यह भारतीय राष्ट्रीय किसान दिवस अमेरिका में बारह अक्टूबर को, भारत में तेईस दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे का नाम बदलकर किस व्यक्ति के नाम पर कर दिया गया है? तो यह किया गया किसको? बाल ठाकरे। बाल ठाकरे के नाम पर यह मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे का नाम बदलकर कर दिया गया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में पढ़ते हैं, लिखा है कि किस देश ने हाल ही में गांधी नागरिकता शिक्षा पुरस्कार, गांधी नागरिकता शिक्षा पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा की है? तो 279 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? तो पुर्तगाल। सही आंसर पुर्तगाल इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बात, बात आती है पुर्तगाल की, तो पुर्तगाल की राजधानी कहाँ होती है? लिस्बन इसकी राजधानी होती है, हो जाती है। क्या होती है? लिस्बन इसकी राजधानी होती है और यह एक यूरोपियन कंट्री है, यूरोपियन कंट्री। और इसकी मुद्रा क्या होती है? यूरो इसकी मुद्रा हो जाती है, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि उन्नीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को जारी फोर्ब्स इंडिया दो हज़ार उन्नीस की सूची में कमाई के मामले में सबसे अधिक शीर्ष स्थान पर कौन रहे हैं? भारतीय थे वो, ठीक है। तो यह सबसे अधिक कमाई वाले शीर्ष स्थान पर कौन रहे हैं? तो विराट कोहली, मतलब भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली सबसे अधिक कमाई में फोर्ब्स इंडिया की सूची में सबसे अधिक शीर्ष स्थान पर रहे हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व श्रीराम लागू का निधन हुआ, यह कौन थे? श्रीराम लागू। तो दो सौ इक्यासी नंबर सही आंसर क्या होता है दोस्तों? यह एक अभिनेता थे, थिएटरों में काम करते थे, यह एक अभिनेता थे, ठीक है। और यह इनका निधन हो गया, ठीक है, श्रीराम लागू इनका नाम था। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कितने लेखकों को साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस मिलेगा? दोस्तों अगर क्वेश्चन का लेवल अच्छा लग रहा है तो लास्ट में हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि हाँ भाई क्वेश्चन का लेवल अच्छा था और कराइए इसमें से, तो मैं कॉल कॉल और लेकर आऊँगा, ठीक है। लास्ट में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ऑफलाइन कमेंट में फीडबैक जरूर दीजिएगा। और जितने भी लोग देख रहे हैं अभी, जितने भी अभी लोग देख रहे हैं, एक बार शेयर जरूर कर दें, ठीक है, जितने भी लोग देख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आप शेयर कीजिएगा तभी और सारे बच्चे आएंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कितने लेखकों को साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस मिलेगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तेईस इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर बताना है आपको, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तेईस इसका सही आंसर हो जाएगा। मतलब तेईस आदमी को साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस को मतलब दिया गया है, ठीक है, मिलेगा नहीं, यहाँ पर दे दिया गया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को किसने भारत के अट्ठाईसवें थल सेना प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला? थल सेना प्रमुख, इससे पहले कौन थे? तो जो अभी सी डी एस बने हैं, ठीक है, तो सी डी एस कौन बने हैं? तो बिपिन रावत अभी सी डी एस बने बने हैं, तो उनके स्थान पर कौन आया है अब? तो अट्ठाईसवें थल सेना प्रमुख कौन है? तो आ, जनरल मनोज मुकुंद नरवाने अट्ठाईसवें सेना प्रमुख हो जाते हैं, ठीक है। इसका सही आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि सत्रह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को जारी वर्ष दो हज़ार उन्नीस की ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो इसमें कुल देश कितने हैं? इसमें पूरे देश एक सौ तिरपन शामिल हैं और इसमें भारत का रैंक कितना है? तो भारत का रैंक इसमें इसमें इतना है कि एक सौ तीनवा, एक सौ बारहवां, एक सौ बत्तीसवां या फिर एक सौ चौंतीसवां। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बारहवां इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक सौ बारहवां इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसके बारे में और जानते हैं तो इक्यानवे लोगों पर, इक्यानवे लड़कियों पर, इक्यानवे महिलाओं पर सौ पुरुष मतलब निर्भर हैं, ठीक है। तो यह लिंगानुपात भारत का है। और दो हज़ार अठारह में इसकी स्थान कितना था? तो एक सौ आठवां स्थान दो हज़ार अठारह में था। चार रैंक अब ऊपर चला गया है भारत, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। और यह इसलिए आगे बढ़ रहा है क्योंकि भारत में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको जिनको लड़कियां अच्छी नहीं लगती, मतलब बेटी पैदा होना अच्छी नहीं लगती। वो या तो भ्रूण हत्या करवा देते हैं चेक करवा कर, या अगर वो जन्म लेती है तो उसको मरवा देते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। इसलिए तो हमारा ये जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है ये दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। इससे क्या होगा? जनसंख्या भी कम होगा। लेकिन अगर जनसंख्या कम होगा तो भाई हमारे आने वाली पीढ़ी आएगी कैसे? तो इस पर ध्यान देना हमारा बहुत ही ज़रूरी काम है, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस घोषित किया है? अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस, तो यह भारत के सिफारिश पर घोषित किया गया है, भारत के सिफारिश पर, इसको याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस। तो अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? तो दस सॉरी इक्कीस मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस को सेलिब्रेट किया जाएगा, इक्कीस मई को, ठीक है।
चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पर। लिखा है कि 14 दिसंबर 2019 को किसने मिस वर्ल्ड का खिताब जीता है? 2019 मिस वर्ल्ड का खिताब जीता है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये मिस वर्ल्ड। तो यह है जमैका की Toni Ann Singh. Toni Ann Singh Jamaica के रहने वाली हैं, जिन्होंने मिस वर्ल्ड 2019 का खिताब जीत लिया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आता लिखा है कि, और इसमें एक बात बताते हैं कि जो ये सुमन राव है बी, ये भारतीय हैं सुमन राव, और ये थर्ड पोजीशन पर रही हैं। कितने? थर्ड पोजीशन पर भारतीय भारत की सुमन राव रही हैं, किसमें? तो मिस वर्ल्ड 2019 के खिताब में, ठीक है। और पहले स्थान पर जमैका के रहने वाली टोनी एन सिंह रही हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि फोर्ब्स ने हाल ही में दुनिया की सबसे सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है, तो इसमें शीर्ष स्थान पर कौन कौन रही हैं सौ सब, सबसे शक्तिशाली महिलाओं? तो यह कौन है? तो एंजेला मर्केल। एंजेला मर्केल एक जर्मनी जर्मन की एक आ, एक पॉलिटिशियन है। यही एंजेला मर्केल फोर्ब्स की सूची में सौ महिलाओं में सबसे पहले स्थान पर यह रही है, शक्तिशाली महिलाओं में, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि लिखा है कि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण संरक्षण दिवस नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौदह दिसंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या होगा? चौदह दिसंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि बारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार उन्नीस से भारत को कौन सा स्थान मिला है? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक दोस्तों, तो भारत का स्थान कितना है इसमें? जो ग्यारहवां भारत का स्थान है इसमें, इसका आंसर यहाँ पर नहीं दिया है, ये सब काट दीजिएगा, ग्यारहवां यहाँ पर इसका आंसर होगा, ठीक है। और सबसे पहला स्थान पर कौन रहा है? तो स्वीडन रहा है, जो कि छिहत्तर दशमलव दो आठ मार्क्स यह इसका पहला रैंक रहा है। और मोरक्को, मोरक्को है वो सेकंड स्थान पर है, जिसका मार्क्स कितना है? तो सत्तर दशमलव चार आठ इसका मार्क्स रहा है, ठीक है। और भारत का मार्क्स कितना है? सौ में से, ये सब मार्क्स बता रहा हूँ सौ में से, तो भारत का मार्क्स कितना है? तो बासठ दशमलव नौ तीन भारत का मार्क्स है, ठीक है। जलवायु परिवर्तन सूचकांक भारत का स्थान कितना है? तो ग्यारहवां भारत का स्थान है, क्या है? ग्यारहवां, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि टाइम पत्रिका ने हाल ही में किसे पर्सन ऑफ द ईयर दो हज़ार उन्नीस चुना है? टाइम पत्रिका, तो टाइम एक पत्रिका है जो कि वीकली मैगजीन है और यह अमेरिका में प्रकाशित की जाती है, तो किसे पर्सन ऑफ द दो हज़ार उन्नीस चुना गया है? तो यह चुना गया ग्रेटा थुनबर्ग को। यह एक इन्वायरमेंटल कार्यकर्ता है और यह कहाँ के रहने वाली हैं? तो यह है मात्र स्वीडन के रहने वाली और यह मात्र सोलह साल की है, मात्र सोलह साल की और यह स्वीडन की रहने वाली है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि दस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को इनमें से किसे national anti doping agency NADA का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? अब नाडा की बात आती है तो NADA national anti doping agency का मुख्यालय कहाँ पर है? यह एक भारतीय है, ठीक है। वाडा अलग है, वो वर्ल्ड में है, और नाडा मतलब नेशनल। तो नाडा का मुख्यालय कहाँ है? तो ये इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और इसका अभी ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो सुनील शेट्टी इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, ठीक है। अब वाडा की बात आती है तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? कनाडा में इसका मुख्यालय है, ठीक है।
बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछेगा आपसे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 10 दिसंबर 2019 को किस शहर को दुनिया का सबसे, दुनिया का प्रमुख स्पोर्ट्स टूरिज्म डेस्टिनेशन चुना गया है? तो इसका सही आंसर बताना है आपको। तो इसका सही आंसर क्या, क्या हो जाएगा? यूएई का राजधानी अबू धाबी को, यूएई का राजधानी अबू धाबी को दुनिया का प्रमुख स्पोर्ट्स टूरिज्म डेस्टिनेशन घोषित किया गया, ठीक है। अभी जो राफेल फ्रांस से आ रहा था तो यूएई मतलब अबू धाबी में इसका एक, एक पड़ाव था, मतलब एक वहाँ पर इसका ये रुका हुआ था, ठीक है, ताकि उसका फ्यूल भरा जा सके। बढ़ते अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि 10 दिसंबर 2019 को जारी मानव विकास सूचकांक 2019 से भारत को, भारत को कौन सा स्थान मिला है? भारत को, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो तेरहवां, सॉरी एक सौ उनतीसवां इसका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीसवां इसका सही आंसर हो जाएगा। मानव विकास सूचकांक में इसका स्थान एक सौ उनतीसवां मिला है। और पिछला वर्ष कितना था इसका? तो एक सौ तीसवां इसका स्थान था, मतलब एक, एक पॉइंट इसका सुधार हुआ है इस बार में। और इसमें कुल देश कितने हैं? तो एक सौ नवासी इसमें देश हैं और स्विट्जरलैंड, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया पहले स्थान पर रहे हैं इसमें, ठीक है, मानव विकास सूचकांक 2019 में। अगले क्वेश्चन पर लिखा है कि अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे हर वर्ष कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर, 11 दिसंबर, 9 दिसंबर या फिर 7 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। बता, बताना है आपको इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे, तो यह मनाया जाता है दोस्तों 10 दिसंबर को, 10 दिसंबर को यह मनाया जाता है, ठीक है। आज का हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन पाते लिखा है कि वाडा ने हाल ही में किस देश पर 4 साल का प्रतिबंध लगाया है? अभी मैंने वाडा के बारे में बताया आपको, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, मतलब यह क्या करता है, जैसे कि कोई स्पोर्ट्स है, मान लीजिए कि हॉकी है, और हॉकी में जो चीज़ वर्जित है वो उसको खाकर नहीं, आ, उसको करके या फिर खाकर हॉकी को नहीं खेलना है। अगर उसको आप करके या खाकर किसी चीज़ को हॉकी खेलते हैं और आपको मेडिकल में आपको पकड़ा दिया, आप, आपको पकड़ लिया जाता है तो आपको वहाँ से निलंबित कर दिया जाता है, उस खेल से आपको निलंबित कर दिया जाता है, ठीक है। तो यह किसको निलंबित किया है वाडा ने? तो रूस को निलंबित किया है। किसको? रूस को निलंबित किया है, ठीक है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि 9 दिसंबर 2019 को किसने मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब जीता है? तो यह जीती है कौन? तो साउथ अफ्रीकन की एक लड़की है जिनका नाम है जोजी बिनी टुंजी। क्या नाम है? जोजी बिनी टुंजी ने मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब जीत लिया है, ठीक है। तो साथियों आज का हमारा क्लास यहीं तक रहता है। तो दोस्तों कैसा लगा आज का अपना क्लास? अगर अच्छा लगा है तो एक बार शेयर जरूर करें अपने उन भाइयों, उन दोस्तों, उन अपने रिश्तेदारों में जो कि एयरफोर्स नेवी की तैयारी कर रहे हैं और इस बार वो एग्जाम देने वाले हैं। साथियों अगर आप ही आप नहीं शेयर कीजिएगा तो कौन करेगा, ठीक है। तो एक बार आप लोग शेयर कीजिए और लाइक जिन्होंने नहीं किया लाइक कीजिए और जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी कीजिए। दोस्तों कैसा क्लास लगा मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। आप लोग अपना कमेंट लिखिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कि हाँ भाई क्लास अच्छा लगा, मुझे मतलब कोई कमी है तो कमी को भी बताइएगा, मैं उसको सुधारने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं शाम को फिक्स प्रीपोजिशन की क्लास में। तो साथियों तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, हंसते रहिए, गाते रहिए। जय हिंद, जय भारत।